नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं आज आपको कोलियस STEM CTING दिखाऊंगा जिसे मैंने छह दिन पहले मिट्टी में डाला था। दुर्भाग्य से मेरे पास STEM CTING का कोई वीडियो नहीं है, लेकिन मुझे यकीन है कि आप जानते हैं कि STEM CTING कैसे की जाती है। यह तने को काटकर उगाने के लिए सबसे आसान पौधों में से एक है। मैंने जो मिट्टी का उपयोग किया है वह उसी मिट्टी का मिश्रण है, कोकोपीट, बगीचे की मिट्टी और थोड़ी सी रेत का मिश्रण। जैसा कि आप देख सकते हैं कि तने ने जड़ें जमा ली हैं, जड़ें निकल जाती हैं और किसी रूटिंग हार्मोन की आवश्यकता नहीं है। मैं इसे वापस मिट्टी में रख दूंगा। मेरे पास ऐसे कुछ तने की CTING है। मैं उनके बड़े होने का इंतजार कर रहा हूं ताकि अगली बार मैं आपको उचित तने की CTING दिखा सकूं। अब मैंने पहले ही कोलियस पौधे की देखभाल का वीडियो बना लिया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है, मैं विवरण में लिंक डालूंगा, आप वीडियो देख सकते हैं। इसलिए यदि आपके पास कोलियस का पौधा है और आप इसे multiply करना चाहते हैं तो यह सबसे अच्छी और सुपरफास्ट विधि है। तो दोस्तों, मुझे आशा है कि यह वीडियो मददगार था। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन दबाएं और सब्सक्राइब करना न भूलें। तब तक मैं आपकी अनुमति चाहता हूं। अगले वीडियो में मिलते हैं। अपना ख्याल रखें और आपके समय के लिए धन्यवाद।